येस बिटा, लगेगा भयंकर ठक गए हो, लगेगा बस अब और नहीं, पर सब रोक के रखना, पर आप एक बात समझ के रखे, राइट, सिर्फ जिनमें पेशन्स होता है उनी का काम है C.A. बाकी किसी हर एक के बस की बात नहीं, ये पूरा कोर्स पेशन्स ही है, पेशन्स ये चीच सिका रहा है कि कल चल के, जब C.A. के ओफिस में बैठोगे अपने चेर पे, ऐसा होता है कि दिन भर एक क्लाइंट भी नहीं आता और ऐसा भी दिन गुजरता है, जब क्लाइंटी क्लाइंट होते हैं तुमार पर साहिम नहीं होता, वो समय होगा मार्च, वो समय होगा जुलाई वो समय होगा सप्टेमबर, जब तुम्हार को खाना खाने की पुरसत भी नहीं होगी, मेरी बात लिख के लेना, कि मार्च, जुलाई, सप्टेमबर खाना खाने की पुरसत नहीं होगी, क्लाईंट पैसा लेकर रेडी है, पर तुम बोलोगे, बाद में आ, बाद में देखते, मिरेको पहले काम करने दे, यह सब सिर्फ उस दिन का preparation है कि जब तुम September के अंदर में किसी का audit complete करते रहो, जब तुम March में किसी का return बढ़ते रहो या July में किसी का return बढ़ते रहो, तब तुमारे अंदर इतना patience हो कि तुम चुप चाप एक जगह टिका करके बैठ सको, यह आज तुम training ले रहे हो, यह training सिर जिस दिन raid पड़ती है, client premises पर जिस दिन raid पड़ती है, तुम अपना सारा काम छोड़के सिर्फ इसलिए नहीं जाते क्योंकि पैसा मिलने वाला है, वो तो मिलेगा, byproduct है, CA के लिए पैसा कभी भी byproduct है यह याद रखना, क्योंकि एक बार CA बनगे, पैसा तो आनाही है बे, जाएगा किदर, जाएगा किदर और हम नहीं तो कौन, अपने आप से हमेशा यह सवाल पूछे, if not me, then who, not now, then when, अगर मैं नहीं तो और कौन, अपै मेरे लिए ही बनाए, अपने लिए बनाए, अपने लिए बनाए, अपने डायरेक पूछने का, यह साब अपने लिए बना रहोगे तब भी होंगे पर एक बात याद रखना जिस दिन क्लाइंट के यहां रेड पड़ती है उस दिन तुम अंटाइरिंग खड़े रहते हो क्योंकि पूरे छे साल के असेस्मेंट खुलते हैं पिछले तुम खड़े रहते हो उसके घरवाले रहे ना रहे तुम खड़े रहो गया as a chartered accountant कि कोई problem नहीं मैं हूँ जिस दिन demonetization हुआ आदमी परेशान हो गया सिर्फ एक आदमी खड़ा रहा सिये वो रात कयामत की रात थी दंदों के दंदे वालों के लिए कयामत की रात थी क्योंकि आदमी परेशान पैसे का करे क्या और सिये बोला आओ आओ कभी हमेली पे समझनारी बात उस टाइम तुम यह नहीं बोल सकते imagine बेटा मान लो demonetization आता है future में कभी भी तुम उस टाइम यह नहीं बोलोगे नहीं नहीं मैं बहुत थक गया नहीं नहीं आत संडे है आत तो चुट्टी का दिन है अरे टेंशन नहीं लेना यह सब जितना patience है यह उस दिन काम आएगा एक एक पसीने का बदला उस दिन काम आएगा जब मेरी मम्मी के आंक में आस उरेगा मेरा बच्चा सी हो गया सब महनत उस दिन काम आएगी सब महनत उस दिन काम आएगी believe me तुमने CPT में कुत्ते के जैसे मेहनत करी पागलों जैसे मेहनत करी जिस दिन तुमारा CPT का result आया तुमारको एक point ध्यान में नहीं था कि तुमने कितनी मेहनत करी क्यूंकि वो एक second की खुशी चार-चार महीनों की मेहनत से उपर की होती है वो बस एक मिनिट की कुशी चार महीने के मेहनत की उपर की होती है सोच 12 में तुने इससे जादा मेहनत की थी ये बात तो तुझे accept करनी पड़ेगी 12 में तेरी मेहनत बहुत जादा थी लेकिन जिस दिन आज का वो period समझ आज का वो period समझ तु 12 की मैंनत को यद भी न ही कड़ता वो निकल गया, वो टाइम गुजर गया ये भी एक टाइम में गुजर जएगा जब तुम फाइनल की क्लास में वेटऊ गोगे ना तब तुमको याद भी नहीं आएगा कि तुमने इंटर में कितनी महनत ओज गया कि गला गया उसके बाद भी करना है मैं आप सबको ऐस बड़ा भाई बस एक बात बूलना चाहता हूँ, बिटा बड़े ड्रीम के लिए बड़ी महनत लगती है छोटे ड्रीम के लिए छोटी महनत लगती है, तुम डिसाइड करो तुमारा ड्रीम केता है, मेरा ड्रीम है पूने में सी एका बच्चा है तो वो मेरा ही होना और उसके लिए मेरे को पागल के जैसा महनत करने की है उसके लिए मेरे को पागल के जैसे महनत करने की है मेरे को ऐसा लगता है वो बच्चा मेरा होना उसके बाद वो चार से बात करे तो उसमें डिसकशन में भी मैं होना तो उसके लिए मुझे मेहनत करनी पड़ेगी और मैं नहीं करूँगा तो कोई और करेगा और जब मैं हूँ तो कोई और करेगा ही क्यों मैं हूँ तो कोई और करेगा ही क्यों काम खतम बिटा आपको पागलों के जैसे मेहनत करने पड़ती है कोई भी चीज ऐसे नहीं मिलती साहब एक बात बताता हूँ छोटी सी बात बताता हूँ चार तारिक से बैच चालू होगा आप में से सब को पता है क्या जरौत है मुझे उत्ती मेहनत करने की आपका जब ब्रेक था तब भी जाके काउंसिलिंग कर रहा था बाद में भी कर रहा था पॉइंट यह नहीं है कि इससे क्या गेन होगा पॉइंट यह है कि अगर ड्रीम चोटे नहीं है तो मेहनत चोटी नहीं लगी द्रीम छोटे नहीं है तो मेहनत छोटी नहीं लगेगी तुम डिसाइड करो तुम को कितनी मेहनत करनी है पागलों के जैसे जब मेहनत करोगे न तो जा करके recognition मिलता है ऐसे recognition नहीं मिलता पहला आदमी कौन था जो चांद पे गया था तीसरा किसी को पता नहीं ना कोई जानने में interested है ना कोई जानने में interested है no doubt तुम बहुत थक चुके हो साला पिछले 6 महिने से अपने आपकी ऐसी तैसी करा चुके हो body के आते पते नहीं, relative के आते पते नहीं, hobby क्या होती है पता नहीं और तुम अपनी पूरी ऐसी तैसी करा चुके हो, पिछले छे महीने में यह शायद उससे भी ज़्यादा, अगर नवेंबर एटेम दिया होगा तो पर इन सारी चीजों का solution एक ही है बटा, जिस दिन तुम्हारा ये result आगा न, उस दिन सब महनत, सब महनत एक second में fruitful लगती है, एक second में, और इसके बीच में दस तकलीफ आएगी, और बटा तकलीफ ही नहीं आई, तो success story का घंटा बनाओगे क्या बताओगे कल चल के अपने बच्चे को, तेरे बाप कौन था, एक आम आदमी जिसने बस नॉर्मल महनत करी, या कुछ बताने के लिए होगा, कि एक टाइल पे बैटके खाना खाया है, हर संडे गवाया है, relative छोड़ा है, पागलों के जैसे revision batch किये, जहां master पागल और हम उससे double पागल, बताने के लिए ना कुछ insanely पागल चीज होनी चाहिए, बेटे बताने के लिए कांड होना चाहिए, किससे तो कहियों के पास है, बताने के लिए कांड तो होना चाहिए, कि सारा जिस दिन पुरी दुनिया मजे ले रही थी संडे के 26 जन्वरी के उस दिन भी चाम तक में बेटाता पागल जैसे, तब जाके, मेरे भाई, ऐसे ही, आप सोचके देखे न, ऐसी मूर्ती भी भगवान नी बनती, पत्थर को भी हतोड़ा लेना पड़ता है, ऐसी बन जाएगा, नहीं, बहुत प्रोसेस है, बहुत बड़ी प्रोसेस है, और मैं तुम्हार को एक बहुत अच्छी बात बोलता हूँ, शायद थोड़ी सी ये बात एडल्ट्री होगी पर सुनना, तुम इससे बड़ी जंग लड़के आचुके हो, जब तुम पैदा होने वाले थे, तुमने कई चीजों से लड़ा है, तब जाके तुम यहां आए हो, ये बस एक छोटी किसी एक्जाम है, तुमने इसके पहले कई हडल्स पार किये पर तुमको पता नहीं चला कि तुमने वह हडल्स पार किये, पहली बार चलना भी लाइफ में बहुत मुश्किल था, तुम दस बार गिरे थे, पर इसका मतलब यह नहीं कि तुम आज गिर चुके हो, आज तुम सकते हो, भाग भी सकते हो, दौड भी सकते हो, सिर्फ एक चीज से बच के रहो, वह है रुकना, रुको मत, किसी भी चीज में, पागलों के जैसे वक करनेगा, बॉस, अपने पिछले छे मैंने भैंकर मस्ती कियोगी, कमी रखी कहीं, आप खुच सोच के देखो, कमी होगी कह आपने हर मस्ती की, पढ़ाई की no doubt, पर मस्ती भी की, पर अब यह समय है, पढ़के कुछ करनेगा, जो पास्ट हो गया वो पास्ट, फ्यूचर में नहीं देखनेगा आप इसको, आगे क्या कर सकते हो, अगर हम भी यही बात बोलते हैं, तो हम भी बोलते थे, हमने पढ़ा हमारा खाम खतम हो गया, हम यहां पी नहीं बेटे होते हैं, अपने चार दिन गवा करके, बेटे हैं, क्यों? क्योंकि रिजल्ट लाएंगे, आउटपुट लाएगा, तो मेहनत मिलेगी, जब मेहनत करने के बाद बच्चा बस एक मिनिट अपरेस कर देता है न, वो लगता ह कि नहीं मेहनत सफल हो गई, उसके बाद कुछ नहीं दिखता, ठीक तुमारा भी ऐसा ही होगा, जिस दिन सिये बन जाओगे, पहली बार पपा के मुझ से सुनोगे न, और सिये सहाब, नालायक के जगा, और सिये साहब सुनोगे न, सर उस दिन का मजा ही अलग है, मजा ही अल का टाइम जाओ जरा गुम के आओ, कमाने के लिए बैठा है न मैं, वो पल जो रहेगा न, खुशी अलग है, लाइफ में पहली बार अपनी कमाई से अपने घर का इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करोगे न, तब मजा आएगा, पहली बार 26 जनवरी से ये बनने के बाद अपने म ममी पपा को शॉपिंग मॉल में लेके जाओगे, जिस चीज पर अच्छे लग रहे है, वो चीज उठा लेने का, टेंशन ने लेने का, और जेब से निकालोगे कार्ड, ममी ये कार्ड रख, जो पसंदाए ले लेना मैं चाय पी रहा, वो जो खुशी होगी ना सलासी ये ब उनने तो अपनी निकाल दी, जिलना तुमको है, उनने अपनी निकाल दी, जिलना तुमको है, एक बात समझ के चलना, तुमारे अलावा तुमारी लाइफ में कोई इंटरस्टेड नहीं है, एक बात समझ के चलना, तुमारे अलावा तुमारी लाइफ में कोई इंटरस्टे यह तीनों भी चीजों से आगे बढ़ना, लाइफ इस टू शॉर्ट, टू डील विट चीप पीपल और चीप ड्रिंक्स, पागलों के जैसे महनत करो, रुखने का मन करेगा, ठकने का मन करेगा, दिल बुलेगा नहीं यार बस अब बहुत हो गया, कुछ नहीं जा रहा दिमाग में, ऐसे कैसे नहीं जाएगा, जाना चाहिए और जाना ही चाहिए, अपने आप से प्लीज यह सवाल रोज करे, इफ नॉट मी, देन हूँ, नॉट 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 इन हूँ, साला मही नहीं तो और कौन, और कोई और तुम से सक्सेस चुरा करके लेके जाए, क्यों तुमारे हत्पाव बंदे थे, तुमारे पास दिमाग नहीं था, आक नहीं था, या उपर्चिनेटी नहीं थी, सब ता, साले तुने महिनत नहीं करी, कर, तेरे बाजु वाला कर सकता है, तो तू कर सकता है, वो साला चार घंटा जग सकता है, तो तू पांच घंटा जग सकता है, सिर्फ एक सेकंड तिरको दूसरों से आगे रहना है, बस एक सेकंड तिरको दूसरों से आगे रहना है, you will be appraised a lot तिरको बस एक मिनिट दूसरों से आगे रहे ना है पागलों के जैसे मेहनत करनी है माइड भी तुमको ऐसा लग सकता है अरे यार यार ये सा बहुत सुन लिया अब बकवास है नहीं अपने आपको दस बार मोटिवेट कर मोटिवेशन एक ऐसी चीज़ है जो सासों के साथ आनी चाहिए क्यों क्योंकि ये एक ही चीज़ है जो तुमार को कीप गुएंग रखेगी और कुछ नहीं परपस होगा तो जीने का मतलब है अगर गोली खतम होगए तो तुमारे जीने का कोई सेंसी नहीं बनता अब ये गोल कुछ भी हो सकता है मेभी अची होंगा डिगरी मेभी कम्प्लीटिंग दिस विदिन सम पर्टिकलर टाइम फ्रेम मेभी अर्निंग सम मनी और वाट्सुएवर अपने अपने ड्रीम अलग-अलग ड्रीम और आप सोचके देखो सर कम्प्लीट कर लिया बस उस दिन का एक मौका छोटना हम आपको बताते हैं सर रिजल्ट आया तेवेस तारिक को वी स्मार्ट अकैडमी में विशाल सर के 10 रैंक दर्शन सर के 8 रैंक 18 रैंक वी स्मार्ट अकैडमी से है CA फाइनल में 18 रैंक यह बच्चे आकर के जब मिलते हैं CA बनने के बाद खुशी होती है इनको साला इंटर से बड़ा होते वे देखा है फाइनल तक नो डाउट तुम भी जिस दिन जाओगे उस दिन ऐसा लगेगा इंटर की बैच के बाद आपन फाइनल में मिलेंगे नाम बदलने की है क्योंकि जब तुम पैदा हुए थे ना किसी ने नाम दे रहे जा तिरा नाम विजे इसको CA विजे बनाने के पीछे मेरी मेहनत है और वो ही तुमारे साथ भी होगा इसमें हो सकता है तुमारे को प्रॉबलम आए फाइनांचल प्रॉबलम हेल्थ प्रॉबलम इमोशनल प्रॉबलम प्यार हो गया प्यार तुड़ गया सब प्रॉबलम आएंगे इसके बीच में फिर तुम पास इतनी और है मेहनत कर रहे तो सब प्रॉबलम आएंगे आन दो If not me then who If not me then who मैं नहीं तो और कॉन If not now then when अब नहीं पढ़ना तो कब करना? अब नहीं करना तो कब करना? और यह चीज तुमार को बार-बार उपर लेके आएगी, क्योंकि तुम दस बार अगर अपने आपको बोलते रहोगे, if not me then who अगर ये मेरा नहीं तो और किसका है Sir एक बात समझ के रखना result तो fix है 30% 40% whatever आपको make sure करना है कि अपना कितना परसंट दे कि इस 30 में बैठ सको और नहीं तो there is May November, November के बाद फिर में पर क्या तुमारे पास really इतना टाइम है तुमारे लाइफ में तुमारे गोल्स के लिए No तुमारे गोल्स इतने डिले अगर हो गए एक टाइम होता है जब अपने को as a you know as a person सोचना पड़ता है that where am I going what I am doing Life is not just meant के आप सुबरे उठें बैग ओपन करें उठके कहीं जाएं आएं क्लोस कर दें सो जाएं No this is not life there are many things कमाने का डोनेट करने का there are many things in life you need to do 60 से पहले तुमार को यह सब कंपलीट करने का है सब मन करेगा बस थक गया मैं बहुत हो गया सब होगा सब होगा इस से उपर अगर तु है तो सक्सेस तेरे लिए वेट कर रही है तो अगर इन चीजों से उपर है तो सक्सेस तेरे लिए वेट कर रही है सक्सेस आल्सो टेस्ट पेशन्स बोस मैं आपको बस छोटा सा एक किस्सा सुनाता हूँ एक टाइम था साब, राइट, प्रेस्टीज में हर जग घुमा, हमार को पढ़ाना आता है, मैं भी दर्चन भी, खेद, पढ़ाना आता है, पढ़ाने दे दो, पढ़ाना आता है, पढ़ाने दे दो, nobody turn up experience नहीं था क्या नहीं था experience experience नहीं था कराना से 6 साल से 7 साल से पागल के यसे मेनत कर रहे न अभी क्या over the period of time then we get a offer let's merge फिर उफर आता merge कर लेते join कर लो साब सब होगा सब होगा तुमारे साथ भी जिस जिसने ठुकराया है सब वापस आएगा गूम के वापस आएगा और साला इत्ती तकलीफ क्रियेट कर दो जब तक के कि मजबूरी हो जाने को उना सामने वाला और इत्ता तो भगवान ने दिया ही अपने को बेक बेंच चरे जुगाड से नहीं बना सके तो फिर किस काम के तो कि जिस दिन तुम इस कोर्स में आए ते उस दिन तुमने पहला जुगाड किया था परसंटेज कुछ भी हो इस कोर्स में एंट्री है यही तो सबसे बड़ा जुगाड था यह तुम्हारा सबसे बड़ा जुगाड था मेरे भाई और खतम काम पागल के ऐसे बिढ़ जाने का कोई खड़ा करने को रेडी नहीं था जिस दिन पहली बार बैच लिया दो बच्चे उस में से भी एक ने रिफिंड मागना होता है चिल उसके बाद क्या हूँओ आपको हु पधे और मेरे को भी मालु मेरे महरेफ़ान के अंदर में तुम बैटे हो सलह रेगुलर में आने को तयार नहीं था कोई और marathon में हम crowd लेकर के बेटे बस यह जो gap है ना इसको अपन success नहीं महनत बोलते हैं जो लोगों को success दिखती है और अपने को महनत दिखती है क्योंकि इस चीज़ के लिए मैंने कितने बार अपना गलागव आया है कितना time waste किया मेरे साथ साथ मेरे family ने जो sacrifice किया क्योंकि Sunday तो पल्लवी और स्वास्तिक का भी है ना but they are also sacrificing along with me when I said कि मैं 9 नहीं साढ़े नहीं को आएगा मैं साढ़े नहीं दस को आएगा और तुमारा goal भी तुमार को बस यही चीज़ दिमांड करता है क्या तुम little extra push करने के लिए ready हो little extra little extra काम खतम little extra तुमार को लगता है exam लिखते वक्त नहीं आर बस और हाथ दुख गए थोड़ा सा और लिख दे जहां तुमको लगे तुम मतलब अब तुम extinguish होने वाले हो मैं कहता हूँ वहाँ अपने आपको फिर एक बार motivate करके वापस से अपने आपको push up कर दिन खतम हो गया फरक नहीं पड़ता रात आ गई फरक नहीं पड़ता तेरा दिन या रात तेरे गोल से डिसाइड होनी चाहिए मेरे भाई तु अगर सर इधर कुछ बच्चे हैं जो जिनको पता है मेरा रूटीन क्या चल रहा है उन बच्चों को मैं वो बच्चे मेरे को लिटरली बोलते हैं सर थोड़ा सा सोजाओ यहाँ पर है कुछ बच्चे मेरे को लिटरली बोलते हैं सर सोजाओ हसने का अपना काम करने का ऐसा नहीं है कि उनकी बात नहीं सुननी है पर point यह है कि मेरेको उससे ज़्यादा बड़ा मेरा goal दिख रहा है और मेरा time कम दिख रहा है मेरेको मेहनत करने का रहे बोलेंगे, दस लोग बोलेंगे, तिरको कुछ अच्छा बोलेंगे, कुछ बुरा बोलेंगे सब होगा इस life के अंदर में, सब होगा, कुछ तो ऐसे भी होंगे जो तिरको सबसे ज़्यादा दुनिया का नालाइक समझते होंगे ओके में thank you बोलने का नागे बढ़नेगा सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ ध्यान रख, तु इंपोर्टेंट है और तेरा गोल इंपोर्टेंट है और अगर तुम ऐसा कर सकते हो तो तुम किसी भी हाइट को रीच कर सकते हो, उसके ताकत रख सकते हो या तो फिर तुम डिसाइड कर लो, where you want to be satisfied, whether you want to be satisfied at Maroti, Swift और Alto, और you have to go till BMW, यह आपको decide करना है और इतना आसान भी नहीं है, Swift से BMW पे shift होना क्योंकि उसके लिए जो persistence, dedication और एक hard work लगता है, वो है, और लोगों को सिर्फ आपका success दिखेगा, उसके बीचे की मेहनत नहीं दिखती आपके साथ भी यह होगा age फरक नहीं पड़ता, आपका background क्या था, फरक नहीं पड़ता, तुम किस community से belong करते हो, फरक नहीं पड़ता, सिर्फ एक चीज से फरक पड़ता है are you a chartered accountant or you are not a chartered accountant, game end there is no concept called as I am in CA final, I am in inter, there is no concept, जिस दिन तुमने अपना goal change कर दिया न, कि मुझे सिर्फ inter pass कर लेना है CA बनने का, I am a CA or I am nothing, this is the game, I am a CA or I am nothing, this is the game, that's it, no further explanations required and जब तक CA नहीं बनते, तब तक के don't tell yourself I am in CPT, I am in foundation, I am in inter, I am in IPCC, I am in final, no, I am a CA or I am not a CA, game end, if you are not a CA, go work hard go work hard, game end, till the time, जब तक बेड तुमको तुरंत सुलाना दे, तब तक तुमारे अंदर capacity है, तुम कर सकते हो, पर अगर तुम बेड पे सोके, एक गंटा और सिर्फ WhatsApp यूज कर रहे हो तो तुमारे से बड़ा बेवकुप कोई नहीं, क्योंकि वो एक गंटे के अंदर में, as of now तुम कुछ भी कर सकते हो, और ये पूरा game तुमारे को सिर्फ CA बनने की practice का है, पूरा game, कि boss दिन भर बैठे रहोगे, office के अंदर में टिका के कोई client नहीं आ रहा है, तो भी बैठने का patience है गया, और वो भी time आएगा, जब bank audit आएगा, September आएगा, तुम पागल रहोगे, खा पे कोई CA होगा, तो पूछ लेना जो मैं बात बोल रहा हूँ, किसने article चिप देखी होगी, तो पूछ लेना उसके बात, खाना तक नसीब नहीं होता, September में CA बनने के बाद, और as a teacher हमारे लिए ये period, क्योंकि result आ गया, regular batch चालू होने वाला है, revision batch चाल रहा है, जितने लोग अमेंडमेंट के लिए वेट कर रहे होंगे, जितने लोग है कहीं ना कहीं, you know, next PD के लिए वेट कर रहे होंगे, final level पे, inter level पे, अब सोचो हमने क्या करने का, हमारे लिए ये period रहता, जहाँ पर untiring effort किया, तो आगे के 6 मेने proper जाएंगे, और तुमारे लिए ये period है, तुमार तुमारे लिए period है, अगर तुमने March से पहले अच्छी मेनत कर ली, क्योंकि March के बाद तुमारे पास time नहीं बचेगा, तुमने March से पहले, या September से पहले मेनत कर ली, जितनी मेनत हो सकती हैं तुमारे पे पागलों जैसी, वो इस period में हो सकती, तुमारे लिए ये return का period है, और तुमारी पहली कमाई है तुमारी book, इसे दिल खोल के खर्चा करो, दिल खोल के खर्चा करो, March तक के अगर तुम एक बार revision कर पाए, तो तुम अपने आपको पास समझना, नहीं तो तुम November के लिए तयार हो जाना, क्योंकि April के अंदर में pressure इतना रहता है, इतना pressure रहता है कि तुम संभाल भी नहीं पाओगे, और सर वैसे भी फरवरी आ चुका है, मैं आपको एक बार याद दिरा दू, 28 दिन फरवरी के, March के 31, बस ऐसी एक छोटा सा calculation बताता हूँ, देख लो एक बार, 28 February के, 31 March के, 30 April के, assume अब तक notification नहीं आया, तो में में एक्जाम होगी, assume, 9, 3, 3 6 और 2, 8, 89 days remain in the examination, around 9 subjects are there, substantially 10 days for each subject, can you prepare, और, इसी बीच आपका वी कॉम आ रहा है, मैं आपको याद दिरा दू, इसी बीच आपका वी कॉम आ रहा है, एक दिन आपका वी कॉम आ रहा है, एक दिन आपका exam form भरने में जाएगा, आप आप आफ पुने हैं, तो यहां से जाने क दो दिन का shifting का, और पूरी तबित तो ठीकी रहेगी इस 90 दिन, किसी के याँ शादी नहीं होगी, घर में कोई emergency आई नहीं सकती, और जून है, तो इसमें और 30 बढ़ा देना, क्यार, 24 गंटे तुम पढ़ोगे, नींद बीन क्या है, बिटा, कूल मिलाके तेरे हाथ में 90 दि बचे, ये 90 में अगर तु कुछ कर सकता है, तो 90 पीने लाएक रहेगा, इस 90 में तु कुछ कर सकता है, तो ठीक है, नहीं तो तेरे life, मसता इसमें plus six months add कर देना, और मैं आपको ना, सिर्फ एक जजबा बस दो मिनिट के लिए देना चाहता, दो मिनिट के लिए एक चीज बस imagine करो, आज तक कितने लोग है जिनने fail का result नहीं देखा, हाथ उटाओ, result open करते हैं, और FAIL दिखता है, तो क्या होगा, सिय में बहुत common बात है, पर तुमारे लिए अब तक यह common नहीं है, तो कि जिस दिन तुमारे हाथ में यह result आ गया न, वो एक दिन इतना घटिया गुजरता है न, इतना घटिया, it's like कि तुमारी आत्मा मर चुकी है, तुमारी बोड़ी कोई दफन कर चुका है, और तुम अ यही नौ सब्जेक्ट फिर से पढ़ने हैं, आकाउंट्स, डिटी, लौ, कॉस्टिंग, एफ एम, ओडिट, EIS, बेटा, दुबारा यह बुक न, जहर लगेगी, जहर, क्योंकि यही बुक फिर से उत्ता पढ़के नहीं होगा, जिनने नवेंबर दिया था और जो यह देख रहे हैं, वो मेरी बात को पूरा अंदर तक समझ रहे होंगे, यही बुक उठाके फिर से पढ़ लेना, अकाउंट्स का अमल्गमिशन के पूरे प्रब्लम फिर से सॉल करना, पीजी बीपी फिर एक बार रिवाइस करना, अए है है, मस्ता, सर क्या आप हमें डरा रहे हो, हा कि यहींर, हाँ, सर क्या आप हमें डे मोटिवेट कर रहे है, हाँ, बेटा, जिस दिन फेल का रिजल्ट आगया तेर से पहले ना तेरे माबाब तुटेंगे, क्योंकि वो पिछले एक साल से तुमारे पे 100% ट्रस्ट करके, तुम पे 100% ट्रस्ट करके तुम्हें हर चीज की के आजादी दे रहे हर चीज की हर चीज की आप डिसाइड करो करना क्या है मैंने आदा घंटा सिर्फ इस चीज के लिए बोला विकॉज आई वस लुकिंग कि कुछ लोग ऐसे गोल अचीव नहीं होते मेरे भाई ऐसे नहीं होता आपके लिए संदे तो मेरे लिए तो डबल संदे न चाओं न लुँ पॉइंट वो निया है पॉइंट यह है मेहनत करने और तुमारे साथ करने और तुमारे को करके दिखाना है कुछ भी हो जाया बैठे रहने का चुप चाप टिका करके जब तक पढ़ा रहा हूँ तब तक पढ़ते रहने काम खतम Game end No if no but क्योंकि जतना स्पीड में तुम यहाँ पढ़ रहे उतना स्पीड में तुम सेल्फ में नहीं पढ़ सकते जितना स्पीड में तुम यहां पढ़ रहे उतना स्पीड में तुम सेल्फ में कभी नहीं पढ़ सकते तो पढ़ लो और आलस तो तुमको ऐसे भी आएगा कुछ करो या ना करो समझ मारी बाद दस तकलीफ आएगी बट्ट आर यू रेड़े चला आजा भाई 3580 3580 इदरा